हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, my all friend, all student. हो चुका आगाज रण का, युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष है जारी। जो सही दिशा में मेहनत का पसीना बहाएगा, मैदान जीत कर ले जाएगा। मैं ashish आपके अपने YouTube channel physics by Ashish sir में दिल खोल कर स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। आपकी पढ़ाई निरंतर चल रही होगी। उस पढ़ाई में एक नया आगाज़, एक छोटा सा काम इस यूट्यूब के माध्यम से मैं कर रहा हूं, वो हमेशा करता रहूँगा। आप अपनी पढ़ाई को निरंतर रखिए और निरंतर अपना आगे बढ़ते रहिए। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो बच्चे नाइन्थ में थे वो उनके पेपर अब हो चुके हैं और वो अब 10th में आ चुके हैं और अपनी 10th को बहुत अच्छा, बहुत बेहतर किन्हीं बच्चों ने तो इस वर्ष 2024 को एक गोल्डन टाइम के रूप में अपने दिमाग में सजोया होगा। निश्चित ही उन्होंने बड़े-बड़े सपने सजोए होंगे कि मैं अपना बोर्ड में बहुत अच्छा करूंगा, मैं टॉप करूंगा, मैं बहुत अच्छा करूंगा, मेरे इस तरीके से मेरे घर का, मेरे परिवार का नाम रोशन होगा। उसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए, कंटिन्यूटी करते हुए एक छोटा सा काम जो मैं आपके साथ लेके आया हूं वो है कक्षा 10th का syllabus discussion, जिसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे कि science का जो सिलेबस होता है उसमें कहाँ से कितने टॉपिक होते हैं, कितनी चीज़ें हमें पढ़नी है, फिजिक्स में क्या पढ़ना है, केमिस्ट्री में कितनी टॉपिक्स हैं, बायोलॉजी में कितने टॉपिक्स हैं, कितनी यूनिट्स हैं, किनके बारे में हम लोग कितना कितना वेटेज रहता है, कितने नंबर का पेपर होता है, कैसा क्या सीन रहता है, इसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे। क्योंकि किसी भी उद्देश्य को पाने से पहले हमें सबसे पहले अपने दिमाग में वो चीज़ फिट करनी होती है, फिर उसे हमें कागज़ में नोट करनी होती है, then जाके हम उसको यथार्थ रूप में देख सकते हैं। सेम उसी प्रकार यदि आपको science में या फिर अदर सब्जेक्टों में बहुत अच्छे नंबर लाने हैं तो उसके लिए आपको पहले प्रिपेयर होना होगा कि कौन से सब्जेक्ट्स में कितने टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं, कैसे हमें पढ़ना है पूरे साल भर, कैसे मेहनत करनी है, उसके बारे में पहले आपको अपनी नोटबुक पर, अपने दिमाग पर सजोना होगा, लिखना होगा, तब जाके आप उसे यथार्थ रूप में देख सकते हैं। बात करते हैं हम लोग सबसे पहले science syllabus की। तो science syllabus की बात करने के लिए आपके पास कक्षा 10th में science में तीन पोर्शन होते हैं। पहला फिजिक्स, जिसमें हम लोग भौतिक विज्ञान के बारे में बात करते हैं, इसे भौतिक विज्ञान बोलते हैं हिंदी में, भौतिक विज्ञान, भौतिक विज्ञान।
इसके बाद जो दूसरी इसमें <clears throat> part होता है केमिस्ट्री, जिसको हम लोग रसायन बोलते हैं, रसायन विज्ञान बोलते हैं, रसायन विज्ञान बोलते हैं, रसायन विज्ञान बोलते हैं। नेक्स्ट जो थर्ड होता है पोर्शन, उसमें बायोलॉजी, जिसे हम लोग जीव विज्ञान बोलते हैं, जीव विज्ञान बोलते हैं। ये तीन पार्ट्स आपके सामने होंगे जिन्हें आपको पढ़ने होंगे। साइंस में आपके पास तीन पोर्शन होंगे, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का, भौतिक विज्ञान, रासायनिक विज्ञान और जीव विज्ञान। तीन पोर्शन होंगे ये जाके तो इलेवेंथ में आपके अलग अलग पोर्शन बढ़ जाएंगे। केमिस्ट्री की आपको अलग बुक पढ़नी होगी, फिजिक्स की आपको अलग बुक पढ़नी होगी, और इसका वेटेज अपने अपने रूप में बहुत ज़्यादा होता है। 10th में इन तीनों सिलेबस को मिला के आपके साथ जो बुक रखी गई उसका नाम रखा गया साइंस की बुक, यानी कि विज्ञान की किताब, <clears throat> ठीक है ना। इसमें तीन पोर्शन आपके सामने है, जिसमें हम लोग सबसे पहले बात करते हैं भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स की, जिसमें हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है, किन किन बारों में बात करनी है। <clears throat> भौतिक विज्ञान में जो हम लोग पहले सबसे पहले पढ़ेंगे, यानी कि यहाँ से क्वेश्चन बहुत नंबर नंबर पूछे जाते हैं, अच्छे क्वेश्चन आते हैं, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन। इससे पहले थोड़ा सा बारे में थोड़ी सी जानकारी और आपको बता दें कि आपके पास जो साइंस होगा वो हंड्रेड नंबर का होगा। जो साइंस आपके नंबर्स ऐड होंगे मार्कशीट में वो हंड्रेड नंबर होंगे। हंड्रेड में आपके पास सत्तर नंबर का रिटर्न पेपर होगा, सत्तर नंबर का रिटर्न पेपर होगा आपके साथ, जो पेपर आएगा वो सत्तर नंबर का रिटर्न आएगा। इसमें <clears throat> तीस नंबर स्कूल के थ्रू दिए जाते हैं कि बच्चा प्रैक्टिकल कैसा है, उसका बच्चा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अनुशासन में रहता है कि नहीं रहता है, वो नंबर तीस नंबर यहाँ से मिलते हैं। टोटल नंबर आपके पास हंड्रेड होते हैं। अब इस हंड्रेड के साथ और सत्तर नंबर का जो रिटर्न पेपर है उसमें रिटर्न में भी वेटेज हो गया है किसका, मल्टीप्लाई चॉइस क्वेश्चन का, यानी कि एमसीक्यू का। <clears throat> एमसीक्यू, एमसीक्यू जो क्वेश्चन होते हैं वो आपसे आपसे बीस क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं, यानी कि बीस नंबर जो हो गए आपके वो एमसीक्यू हो गए। अब इसमें से बचा पचास नंबर का डिस्क्रिप्शन पेपर। कितने नंबर का? पचास नंबर का डिस्क्रिप्शन पेपर बचा है, यानी कि लिखने लिखने वाला जो पेपर है आपके साथ वो है पचास नंबर का। पचास नंबर में भी तीन पार्ट आपके सामने है, ये, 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 यानी कि लगभग लगभग अगर हम कहें सिर्फ सोलह सत्रह नंबर हर यूनिट से पूछे जाते हैं। तो कहीं ऐसा ना हो कि आप फिजिक्स ही अकेला पढ़ते रहें, फिजिक्स में पूरा आप साल गुजार दें, केमिस्ट्री को आप देखें ही ना, तो निश्चित है आप साइंस में बहुत अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। सेम अगर आप केमिस्ट्री अकेला पढ़ लेते हैं, साइंस पे आप ध्यान नहीं देते हैं, बायोलॉजी पर ध्यान नहीं देते हैं, तब भी आप साइंस में बहुत अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। बायोलॉजी का भी सेम सीन है, यानी कि कहने का सीधा सा ये मतलब है कि यदि आपको साइंस में या फिर अदर एग्जाम, अदर जो आपके सब्जेक्ट्स हैं उनमें अगर आपको बहुत अच्छा स्कोर करना है तो निश्चित है कि आपको सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से, बहुत प्रॉपर ढंग से पढ़ना होगा, ठीक है ना। <clears throat> इतनी बातें अगर क्लियर हो गई हो तो हम लोग चलते हैं पहले फिजिक्स में, भौतिक विज्ञान में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, यानी कि <clears throat> प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन, कैसे प्रकाश का परावर्तन होता है, कैसे अपवर्तन हो रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। प्रकाश के अपवर्तन के बारे में लेंसों के माध्यम से कैसे अपवर्तन होता है, ठीक है ना। <clears throat> गोलीय जो दर्पण होते हैं उसमें कैसे दर्पण परावर्तन होता है, इसके बारे में बात करेंगे। तीसरा जो टॉपिक है फिजिक्स में वो है मानव नेत्र, मानव की आंख कैसे बनती है, कैसे आंख काम करती है, उसमें आंख में किस किस तरीके के क्या क्या दोष हो जाते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। रंग बिरंगा संसार का ये मतलब है, इसमें प्रिज्म के बारे में भी बात होगी कि प्रिज्म से कैसे आपका <clears throat> जो सप्तरंग होता है, सप्तरंग होने का मतलब इंद्रधनुष कैसे बनता है, कैसे क्या चीज़ें होती हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। साथ में विद्युत धारा काफ़ी इंपॉर्टेंट अपने आप में कैरेक्टर निभाता है ये, यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। विद्युत धारा और उनका ऊष्मीय प्रवाह, यहाँ से भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन बहुत देखने को मिलते हैं। और आगे जब 12th में आप पढ़ेंगे तो इसका भी वेटेज वहाँ पे आपको बहुत देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में भी बात करेंगे। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, चुंबक कैसे होती है, प्राकृतिक चुंबक क्या होती है, कृत्रिम चुंबक क्या होती है, इसके क्या क्या प्रभाव होते हैं, विद्युत धारा अगर किसी से बहती है तो उससे कैसे चुंबकीय गुण उत्पन्न होते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। साथ में चुंबकीय प्रेरण कि चुंबक चुंबकीय गुण होने के बाद कैसे प्रेरण की घटना होती है, कैसे क्या चीज़ें होती हैं, इसके बारे में भी हम लोग साइंस में फिजिक्स के पोर्शन में बात करेंगे। आपको टोटल सात चैप्टर पढ़ने होंगे, लगभग सात चैप्टर्स में आपको सोलह नंबर का पूछा जाता है, सोलह या सत्रह नंबर का रिटर्न होता है और इसमें सात या आठ, सात या आठ नंबर के ऑप्शनल क्वेश्चन होते हैं। तो आपको बहुत अच्छे से ऑप्शनल क्वेश्चन यदि आपको करना है तो आपको बहुत डिटेल्स में चीज़ों को पढ़ना होगा, बहुत अच्छे से प्रॉपर ढंग से पढ़ना होगा, तब आपसे ऑप्शनल क्वेश्चन बन पाएंगे। डिस्क्रिप्शन पेपर पे आप समझ रहे हैं कि कि सोलह नंबर सत्रह नंबर का डिस्क्रिप्शन मतलब लिखने वाला आना है, तो हमें किस चीज़ों पर कितना ध्यान देना है। ऐसा ना हो चार महीने तक आप फिजिक्स ही पढ़ते रहें, केमिस्ट्री पर ध्यान ना दें, तो ऐसा नहीं हो सकता, ऐसे नहीं करना है। आपको बहुत अच्छी स्ट्रेटजी के साथ आपको पढ़ना है, एक नए उद्देश्य के साथ, एक नई स्ट्रेटजी के साथ कि हम और बेहतर कैसे कर सकते हैं, बहुत अच्छा कैसे कर सकते हैं, उसके बारे में भी हम आगे बात करते रहेंगे। बात करते हैं केमिस्ट्री की। रसायन विज्ञान में आपको पांच टॉपिक पढ़ने हैं, जिसमें पहला टॉपिक अम्ल क्षार तथा लवण, इसके बारे में बात करनी है। रासायनिक अभिक्रियाएं कैसे बनती हैं, कौन सी अभिक्रिया का क्या नाम होता है, योगात्मक अभिक्रिया कैसे होती हैं, <clears throat> है ना, इस तरीके से कौन कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं, उनके समीकरणों कैसे बनते हैं, इनके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट जो तीसरा रासायनिक विज्ञान में पोर्शन होता है उसमें धातु और अधातु, कौन सी धातु होती हैं, कौन सी अधातु होती हैं, धातुओं के गुण क्या होते हैं, अधातुओं के गुण क्या होते हैं, धातुएं कौन कौन सी प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी दिखाती हैं, अधातुएं कौन कौन सी प्रॉपर्टी दिखाती हैं, इस तरीके से। कार्बन और उनके रासायनिक यौगिक, मतलब कार्बन से क्या क्या आपके यौगिक बनते हैं, कौन कौन से प्रयोगशाला में चीज़ों को आप बनाते हैं, किस किस की कौन सी चीज़ें बनती हैं, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। पांचवा टॉपिक जो है वो है आपका तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। मतलब जितने भी आपके एलिमेंट्स हैं इसमें आपको टेबल पढ़ाई जाती है। यहाँ से क्वेश्चन आपको यहाँ तो देखने को मिलते ही मिलते हैं, जैसे भी आप आगे अगर बढ़ेंगे और जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वहाँ पे भी यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। सेम फिजिक्स में रहता है, जो भी पोर्शन यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे उसमें आपको आगे कंपटीशन में भी क्वेश्चन आपको यहाँ से भी देखने को मिलते हैं। तत्वों के आवर्त वर्गीकरण में <clears throat> होता क्या सीन है, जितने भी एलिमेंट है hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon से लेके जितने भी आपके <clears throat> परमाणु है, परमाणु है और जो एलिमेंट्स हैं उनके बारे में बताया जाता है कि कौन से तत्व कहाँ पर रखे हुए हैं, एस ब्लॉक में, डी ब्लॉक में, इस तरीके की इसमें बात करते हैं। ये केमिस्ट्री का सीन है, इसमें भी आपका 23 से 24 नंबर का पूछा जाता है। अगर 70 से कहा, 70 से कंपैरिजन किया जाए, 22-23 नंबर का यहाँ से पूछा जाता है और 22-23 नंबर का यहाँ से लगभग पूछा जाता है। इसके बाद बात करते हैं बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान। इसमें पहला जैव प्रक्रम कि जीवन कैसे शुरू होती है, छोटी कोशिका क्या होती है, सेल से कैसे जीव बनता है, कैसे क्या सारी चीज़ें होती हैं, इसमें जैव प्रक्रम के बारे में। नियंत्रण और समन्वय, इसके बारे में भी बात बायोलॉजी में होती है। तीसरा जीन पर जीन जनन कैसे एक आगे प्रकृति बढ़ती है, है ना, प्रकृति बढ़ने का मतलब है कैसे जनन होता है, कैसे बच्चा बनता है, कैसे क्या सारी चीज़ें होती है, इसमें हम लोग बात करते हैं। अनुवांशिक एवं जैव प्रक्रम के जो अनुवांशिकी गुण होते हैं वो कैसे होते हैं, कैसे इनका जैव प्रक्रम होता है, कैसे जीवों का प्रक्रम होता है, इसके बारे में बायोलॉजी में बात करते हैं। नेक्स्ट जो जो टॉपिक है ये गवर्नमेंट ने बढ़ाए हैं, पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन, इसके बारे में बच्चा ध्यान नहीं देता है, फिर then जाके वहाँ पर क्वेश्चन आता है तो वो कंफ्यूज हो जाता है कि ये पेपर कहाँ से पूछा गया है, बायोलॉजी में से है कि केमिस्ट्री में से है कि फिजिक्स में से है, ये दो टॉपिक्स पर्यावरण के आगे से बढ़ाए गए हैं, तो इन दोनों पर भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। और यहाँ से क्वेश्चन जो बनता है वो बहुत सरल, बहुत सिंपल बनता है, लेकिन अगर ध्यान नहीं देते हैं तो फिर पेपर में क्वेश्चन स्किप हो जाता है। यदि आपको साइंस में 90 प्लस स्कोर करना है तो आपको बहुत अच्छी स्ट्रेटजी के साथ पढ़ना होगा, और कोई बड़ी बात नहीं है 90 प्लस स्कोर करना, आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं यदि आप एक अच्छी प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई करते हैं। तो उसमें सबसे बड़ी जो महत्वपूर्ण भूमिका होती है वो syllabus discussion की होती है, जो मैंने आपके साथ कर ली है। इसको आप लोग पहले पेज पर जैसे आप पढ़ें उसको लिखें कि कौन सी चीज़ें किस यूनिट की है, फिजिक्स में क्या है, केमिस्ट्री में क्या है, बायोलॉजी में क्या है, और उनको डेली बेस पे आप देखते रहें ताकि आपको पता चलता रहे कि मेरा कितना सिलेबस हो गया, कितना रह गया, कितनी चीज़ें कहाँ से पूछी जाती हैं, कैसे वेटेज होता है। I think ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको शेयर कीजिए और बच्चों की मदद हो सके, उन्हें भी एक नई स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई करने का मौका मिल सके, एक नई स्ट्रेटजी के साथ वो 2024 को बहुत बेहतर बनाएं, बहुत अच्छा बनाएं। इसी बेस्ट विशेष के साथ thank you so much, all the best. बड़ों लोगों का सम्मान कीजिए, छोटे बच्चों से प्यार कीजिए और निरंतर आगे बढ़ते रहिए। अपने गांव, अपने मोहल्ले, अपने शहर का नाम रोशन कीजिए। जय हिंद, thank you so much, all the best.